नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kuchaman online classes पर। जिस प्रकार पशु परिचर भर्ती में भाग ब पशुपालन के हम क्वेश्चन आंसर देख रहे थे, आज हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा पशुओं के अंदर आयु ज्ञात करना, पशु के अंदर भार का पता करना और ये कैसे पता किया जाता है। दोस्तों इनसे रिलेटेड 40 क्वेश्चन लेकर आया हूं। शायद ऐसा टॉपिक है जिससे रिलेटेड 40 क्वेश्चन है वो बनाना भी मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी 40 क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूं। ये क्वेश्चन देख लीजिए, इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो एक बार जो भी साथी जुड़ चुके हैं वो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लेकर आ रहा हूं। प्रीमोलर टीथ की संख्या कितनी होती है? जोड़ी में पूछी गई है कि जो प्रीमोलर टीथ होते हैं इनकी संख्या कितनी होती है। चार ऑप्शन आपके सामने है, उत्तर कमेंट करना है दोस्तों। कितनी होती है प्रीमोलर टीथ? छह जोड़ी दांत पाए जाते हैं दोस्तों। अब यहां पर आप बोल दोगे कि सर दांतों से आयु कैसे ज्ञात करेंगे, तो वो आगे आ जाएगा, थोड़ा सा इंतजार कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट, पशुओं की आयु ज्ञात करने की सर्वोत्तम विधि किसको माना जाता है? पशु की आयु ज्ञात करने की जो सर्वोत्तम विधि है वो कौन सी होती है? तो वो होती है दांतों के द्वारा आयु ज्ञात करना। सर्वोत्तम विधि की जब भी बात करें तो दांतों के द्वारा आयु ज्ञात करना सर्वोत्तम विधि मानी जाती है दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा। बाकी तो देखिए खुर से भी करते हैं, सिंगू के द्वारा भी करते हैं, शारीरिक दशा को भी देखकर करते हैं, लेकिन सर्वोत्तम विधि होती है दांतों के द्वारा आयु ज्ञात करना। पशुओं में सींग पर प्रथम छल्ला किस आयु में निकलता है? एक पशु का जो सींग होता है उसके अंदर इस प्रकार से छल्ले बने हुए होते हैं और इनके द्वारा पशु की आयु की गणना की जाती है। प्रथम जो छल्ला बनता है वो कब बनता है? दो वर्ष की आयु में, तीन वर्ष की, चार वर्ष की या पांच वर्ष की आयु के अंदर। तो देखिए ये जो प्रथम छल्ला बनेगा ना, ये जब तीन वर्ष का होगा, यानी कि दो वर्ष कंप्लीट कर लेगा और तीन वर्ष का, लगभग ढाई वर्ष की उम्र में ये छल्ला बनता है। तो यहां पे देखिए ऑप्शन बी, तीन वर्ष की आयु में। जब भी पशु की हम आयु गणना करते हैं तो हम क्या लिखते हैं दोस्तों? छल्लू की संख्या, छल्लू की संख्या और साथ में कर देते हैं प्लस दो, मतलब ये आयु आ जाएगी पशु की। अब कैसे आएगी कि अगर जो सींग है पशु का, जैसे इसकी हम बात करते हैं तो एक दो तीन चार पांच छह छल्ले इसमें, तो छल्लू की संख्या छह हो गई, प्लस दो कर दो, यानी आठ वर्ष इस पशु की क्या हो गई, उम्र हो गई दोस्तों। अगला क्वेश्चन, गाय भैंस भेड़ बकरी में कुल दांतों की संख्या होती है।
गाय, भैंस, भेड़, बकरी में कुल दांतों की संख्या कितनी होती है? 20, 12, 30 या 32? तो सही रहेगा ऑप्शन डी, 32 दांत पाए जाते हैं, गाय हो, भैंस हो, भेड़ हो या बकरी या मानव भी हो। अगला क्वेश्चन, कंधों के अग्रिम बिंदु पॉइंट ऑफ शोल्डर से आपालस्थि बिंदु पिनबोन के बीच की दूरी कहलाती है, लंबाई, उदर घेरा, हथ घेरा या ऊंचाई, क्या कहलाती है दोस्तों? तो यह कहलाती है लंबाई। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गाय भैंस में कृतन दांत इंसाइजर का प्रथम स्थायी जोड़ा कब निकलता है? जो कृतन दांत होते हैं गाय और भैंस में, जिन्हें इंसाइजर हम बोलते हैं, इंसाइजर टीथ, उनका जो प्रथम जोड़ा गाय भैंस में निकलता है वो किस उम्र में निकलता है? तो 2 से 2.5 वर्ष की उम्र में। अगर इसके आपको महीने पूछे जाए ना, तो 26 से 27 माह का जब बछड़ा या गाय भैंस का बछड़ा होता है उसमें ये दांत निकल आते हैं। नेक्स्ट है, पशु गाय भैंस की आयु ज्ञात करने का सूत्र इनमें से कौन सा है जो सही है दोस्तों? अभी अभी मैंने दूसरे ही क्वेश्चन में आपको बताया था कि पशुओं में अगर छल्लू की संख्या से अगर हम जो है आयु की गणना करते हैं जो वर्षों में रहेगी, तो उसमें सींग की सींग में छल्लू की संख्या के साथ प्लस 2 करेंगे। तो पशु की आयु वर्षों के अंदर सींग में जो छल्लू की संख्या है उसमें प्लस 2 कर देंगे, तो यह रहा पहला ही ऑप्शन सही है आपका। पशु का शरीर भार ज्ञात करने का सेफर का सूत्र क्या है? पशु का अगर शरीर भार आप ज्ञात करना चाहते हैं तो सेफर ने कौन सा सूत्र दिया था दोस्तों? प्यारे मित्रों, यहां पर जो ये 2 लिखा हुआ है ये स्क्वायर के अंदर है, ये क्या है? स्क्वायर के अंदर है, सभी के सभी में स्क्वायर है। तो यहां पे जो पूछा गया है वो पूछा गया सेफर का सूत्र बता दीजिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और सेपर का पहली बात, सेपर का जो सूत्र है उसके अंदर जो लंबाई हम निकालेंगे, सॉरी जो बाहर निकालेंगे वो पौंड में आएगा, ये तो आपको याद रखना है। पशु की जो लंबाई हम काम में लेते हैं वो सेंटीमीटर में नहीं आएगी, इंच में काम आएगी। सेपर के सूत्र में इंच के अंदर काम में आएगी। अब इंच के अंदर देखिए इसमें सेंटीमीटर में है तो ये तो गलत हो गया, इसमें भी सेंटीमीटर में है तो ये भी गलत हो गया। तीसरा देखिए, पशु का शरीर भार पौंड में, लंबाई इंच में इंटू सीने का घेरा इंच में स्क्वायर और बट्टा 300, तो सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, एक पशु के सींग पर 2 छल्ले हैं तो उम्र होगी, सिंपल सा क्वेश्चन, क्या होगी? तो छल्लू की संख्या कितनी है? 2 है, और इनमें प्लस कितने करना है? 2 करना है, तो उम्र कितनी आ गई? 4 वर्ष। कितनी आ गई? 4 वर्ष। ऑप्शन डी है जो यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट, गाय भैंस में इंसाइजर टीथ होते हैं, कौन से जबड़े के अंदर गाय और भैंस के अंदर जो इंसाइजर टीथ होते हैं, कृतन दांत होते हैं, वो पाए जाते हैं दोस्तों। यह भी सिंपल सा क्वेश्चन है।
तो बताइए दोस्तों, इंसाइजर टीथ गाय और भैंस में पाए जाते हैं केवल निचले जबड़े के अंदर। बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, डेयरी पशु का अस्थायी दंत सूत्र, इंसाइजर, केनाइन, प्रीमोलर और मोलर। ये जो यहां पे दांत दिए गए हैं, जैसे यहां पे तीस, तीन बट्टा तीन, जीरो बट्टा जीरो, तीन बट्टा तीन और जीरो बट्टा जीरो, ये तो होंगे आपके इंसाइजर, ये होंगे केनाइन, ये होंगे प्रीमोलर और ये होंगे मोलर टीथ। इसी प्रकार इनमें से जो सही डेयरी पशु होते हैं उनका अस्थायी दंत सूत्र है वो क्या होता है वो बताना है। तो वो होता है दोस्तों जीरो बट्टा चार, जीरो बट्टा जीरो, तीन बट्टा तीन और जीरो बट्टा जीरो, यानी जीरो जीरो तीस बटा चार हजार तीस, ये रहा ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, काटने वाले दांत कहलाते हैं जो जुगाली करने वाले पशु में नहीं होते हैं। काटने वाले दांत क्या कहलाते हैं? वह दांत है जो जुगाली करने वाले पशु होते हैं ना, उनके अंदर नहीं पाए जाते हैं। उन दांतों को क्या कहा जाता है? उन्हें कहते हैं केनाइन टीथ या केनाइन दांत। ऑप्शन ए सही रहेगा। किल दांत किन पशुओं में पाए जाते हैं? किल दांत है इनमें से किस पशु के अंदर देखने को मिलेंगे? तो किल दांत कुत्ते में, सुअर में और बिल्ली में, तीनों में पाए जाते हैं। ऑप्शन डी सभी में, सभी में किल दांत कुत्ता, सुअर, बिल्ली इनमें पाए जाते हैं दोस्तों। ऐसा पशु जिसके मुख में सभी स्थायी दांत निकल आते हैं उस अवस्था को कहते हैं। ऐसा पशु है जिसके मुंह में सभी के सभी दांत आ चुके हैं तो उसे, उस अवस्था को क्या कहेंगे? उसे कहेंगे बरामुख। क्या कहेंगे? बरामुख। बी ऑप्शन है जो यहां पे आपका सही रहेगा। नेक्स्ट, अस्थायी चवण दांत, टेम्परेरी मोलर टीथ, गाय भैंस में कितने होते हैं? अस्थायी चवण दांत, टेम्परेरी मोलर टीथ, गाय और भैंस की बात करते हैं तो कितने भी नहीं होते, जीरो जोड़ी पाए जाते हैं। ऑप्शन डी यहां पे सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, गाय भैंस में चवण दांत मोलर टीथ का तीसरा और स्थायी जोड़ा है वो किस वर्ष में निकलता है? तीसरा और स्थायी जोड़ा किस वर्ष के अंदर निकलता है? तो सही रहेगा ऑप्शन बी, दो से ढाई वर्ष की उम्र में, दो से ढाई वर्ष की उम्र में। नेक्स्ट, गाय व भैंस में अस्थायी दांतों की संख्या, गाय और भैंस में अस्थायी दांत होते हैं उनकी संख्या कितनी होती है? अस्थायी दांतों की संख्या गाय और भैंस के अंदर बीस होती है। कितनी होती है? बीस। नेक्स्ट, उम्र निर्धारण हेतु मुख्यतया किस दांत का उपयोग किया जाता है? उम्र निर्धारण के लिए मुख्य रूप से किस दांत का उपयोग किया जाता है? पोलर, प्रीमोलर, यहां पर पोलर नहीं है, मोलर है ये, मोलर, प्रीमोलर, इंसाइजर या केनाइन, किन दांतों का प्रयोग है वो किया जाता है दोस्तों? बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है ये आपके लिए।
तो उम्र निर्धारण हेतु मुख्यतया किस दांत का उपयोग किया जाता है? अच्छा क्वेश्चन आपके लिए और सही रहेगा ऑप्शन सी इंसाइजर का। नेक्स्ट, गाय में ऊपरी जबड़े का खाली भाग जहां इंसाइजर यानी अनुपस्थित होता है क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? डेंटल पेड। ऑप्शन ए यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट, किन पशुओं के सींगों द्वारा आयु वर्षों में ज्ञात कर सकते हैं? किन पशुओं के सींगों के द्वारा आयु वर्षों में ज्ञात कर सकते हैं? तो सही रहेगा ऑप्शन डी गाय एवं भैंस। अब बताइए कि सर्वश्रेष्ठ विधि हमने दांतों वाली मानी, सींगों वाली क्यों नहीं मानी? इसका कारण है कि बहुत सारे पशुओं में सींग पाए ही नहीं जाते। अगर यह बताइए कि सींग है ही नहीं तो उनमें छल्ले कहां से आएंगे? लेकिन दांत तो सभी पशुओं में पाए जाते हैं, तो आसानी से हम आयु की गणना कर सकते हैं। ऊंट में स्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है? तो ऊंट में, ऊंट के अंदर जो स्थायी दांत होते हैं उनकी संख्या होती है 34। बी ऑप्शन सही रहेगा प्यारे मित्रों। अब बहुत सारे साथी हमारे साथ पशु परिचर भर्ती को लेकर, कोर्स को लेकर जानकारी चाहते हैं, तो उनको देखिए कोर्स जिसके अंदर लाइव क्लास, ई नोट्स, एमसीक्यूज और इसके अलावा 50 मॉडल पेपर, 50 मॉडल पेपर, ये सभी सुविधाएं इस कोर्स के अंदर उपलब्ध है। अब देखिए कोर्स है, उसके लिए आपको जाना होगा सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में, और डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक दिया हुआ है। ऐप को डाउनलोड करोगे, रजिस्ट्रेशन अपने नंबर से करोगे, मोबाइल नंबर से। उसके बाद जैसे ही लाइव कोर्स का ऑप्शन आता है, बाय कोर्सेज का लिखा हुआ मिलता है, वहां पर जाओगे तो पशु परिचर भर्ती लिखा हुआ मिलेगा, और वहां से जैसे ही कोर्स को ओपन करोगे तो नीचे मिलेगा आपको बाय नाउ की जगह I am interested, I am interested. Interested पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके पास जो व्हाट्सएप है ना, व्हाट्सएप पर एक मैसेज आ जाएगा। व्हाट्सएप पे जो मैसेज आता है उसके माध्यम से आप सीधा पेमेंट कर सकते हैं, जो क्लास प्लस की तरफ से और Kuchaman Online Classes की तरफ से व्हाट्सएप पर मिलेगा। अगर आप जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है उससे ऐप को डाउनलोड कर रहे हैं प्यारे मित्रों, तो वहां पर आप सीधा पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप प्ले स्टोर से कर रहे हैं तो प्ले स्टोर के अंदर आपको यह सिस्टम करना पड़ेगा दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, वोल्फ टीथ किस पशु में पाए जाते हैं? वोल्फ टीथ ये पाए जाते हैं भेड़ के अंदर, तो सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, ऊंट में भरा मुख किस उम्र पर आती है? ऊंट में भरा मुख यानी सभी दांत किस उम्र के अंदर आ जाते हैं? तो सी ऑप्शन सात वर्ष की उम्र में, सात वर्ष की उम्र में।
गाय एवं भैंस में स्थायी दांतों के बारे में गलत मिलान है। गाय और भैंस में जो अस्थायी दांत है, सॉरी स्थायी दांत है, स्थायी दांतों के बारे में गलत मिलान कौन से में है वो बताना। पहला, इंसाइजर निचले जबड़े में चार जोड़ी, केनाइन निचले जबड़े में एक जोड़ी, यह गलत दे रखा है। मोलर ऊपरी जबड़े में तीन जोड़ी, प्रीमोलर निचले जबड़े में तीन जोड़ी, यह सही है। आगे चलिए, ऊंट के स्थायी दांतों के बारे में सत्य कथन बताइए। ऊंट के बारे में पूछा है। पहला, इंसाइजर निचले जबड़े में दो जोड़ी होते हैं, प्रीमोलर ऊपरी जबड़े में दो जोड़ी होते हैं, मोलर दांत निचले जबड़े में एक जोड़ी होते हैं और कैनाइन दांत निचले जबड़े में नहीं, एक जोड़ी नहीं होते, तो डी ऑप्शन सही रहेगा। गाय भैंस में सभी अस्थायी दांत किस वर्ष या माह या दिन में निकल आते हैं? किस माह में दोस्तों? गाय भैंस में सभी अस्थायी दांत एक माह की उम्र में निकल आते हैं। नेक्स्ट है, कपोल दांत चिकटित की कुल संख्या होती है गाय और भैंस में कितनी होती है दोस्तों? 24। कितनी होती है? 24। बी ऑप्शन सही रहेगा। अधिक उम्र का वह पशु जिसके सभी स्थायी दांत गिर गए हो क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? जिसके सभी दांत गिर गए हो यानी मुंह खाली हो गया है, उसे कहते हैं गुमेर। गुमेर, ऑप्शन सी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, भेड़ में फुल माउथ कंडीशन कब होती है? कितने वर्ष की उम्र में होती है? साढ़े चार वर्ष की उम्र में, साढ़े चार वर्ष की उम्र के अंदर। नेक्स्ट है, चिकटित होते हैं। चिकटित कौन कौन से होते हैं? चिकटित कहा जाता है मोलर्स और प्रीमोलर्स दांतों को, मोलर्स और प्रीमोलर्स दांतों को। अगला क्वेश्चन, कैनाइन टीथ और अपर इंसाइजर अनुपस्थित होते हैं। कैनाइन और अपर इंसाइजर जो दांत होते हैं ये किस पशु में नहीं पाए जाते हैं? तो पहला ऑप्शन गाय, गाय के अंदर ये दांत नहीं पाए जाते। नेक्स्ट, पशु मेलों तथा प्रदर्शनियों में विजेता पशु के चयन की विधि कौन सी विधि? तो यह रहा प्रदर्शन व्रत चयन, प्रदर्शन व्रत चयन। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है एग्जाम के अंदर। अगला क्वेश्चन है आपका, कम उम्र में पशु चयन की विधि है। कम उम्र के अंदर पशु को वंशावली के आधार पर चयन किया जाता है कि इसकी जो माता है उसके लक्षण कैसे हैं, उसी के आधार पर। नेक्स्ट, अधिक उम्र का वह पशु जिसका एक या एक से अधिक स्थायी दांत गिर गया हो क्या कहलाता है? वो कहलाता है ब्रोकन माउथेड, टूटा हुआ मुंह है, टूटा हुआ मुंह है दोस्तों। नेक्स्ट है, गाय भैंस में कुल दांतों में से कितने दांत जीवन में दो बार आते हैं? कितने दांत जीवन में दो बार आते हैं? 20 दांत। बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, ऊंट में, ऊंट में अस्थायी दांतों की कुल संख्या कितनी होती है? ऊंट में अस्थायी दांतों की कुल संख्या कितनी होती है? वो होती है 22। ए ऑप्शन सही रहेगा।
भैंस का भार ज्ञात करने के लिए कौन सा सूत्र लगाते हैं? भैंस का भार ज्ञात करने के लिए सेफर्स का सूत्र, कौन सा? सेफर्स का सूत्र काम लेते हैं। बफेलो हीपर का शरीर भार लगभग कितना होने पर वह प्रजनन के योग्य हो जाती है? कितना होने पर? 250 से 270 किलोग्राम होने पर दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन से दांत गाय में पहले अस्थाई व बाद में स्थायी आते हैं? कौन से दांत आते हैं? प्रीमोलर, प्रीमोलर टीथ दोस्तों। नेक्स्ट है, डेंटल पेड किन में अनुपस्थित होता है? डेंटल पेड कुत्ता में अनुपस्थित होता है, तो बी ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। फिर एक बार सभी साथियों को जानकारी दे देना चाहता हूं, जो साथी पशु परिचर भर्ती का कोर्स लेना चाहते हैं, जिसके अंदर जो जानकारी लाइव क्लासेज, मॉडल पेपर, जो ई नोट्स है और इसके अलावा 50 मॉडल टेस्ट पेपर, ये सभी मिलेंगे। ये संपूर्ण है। अगर आप प्ले स्टोर से ऐप को लेते हैं तो आपको जो प्रक्रिया है वो अपनानी होगी। जैसे ही आप स्टोर में जाकर कोर्स को परचेज करने जाएंगे, I am interested पर, इंटरेस्टेड के बाद आपके व्हाट्सएप पर एक मैसेज आएगा और व्हाट्सएप के मैसेज से ही आपको कोर्स पर जो पेमेंट है वो करना होगा। लेकिन अगर आप कोर्स है वो कहां से ले रहे हैं, जो डिस्क्रिप्शन के अंदर ऐप की लिंक दे रखी है उस ऐप से ले रहे हैं। डिस्क्रिप्शन की ऐप से अगर आपने ऐप डाउनलोड की है जो सीधा गूगल से आती है, ये तो प्ले स्टोर से लिए, ये सीधी गूगल से डाउनलोड होगी और इससे करते हैं तो यहां पे आपका सीधा पेमेंट हो जाएगा। जैसे ही कोर्स पे जाएंगे नीचे बाय now का ऑप्शन आ जाएगा। और जो जो साथी आज हमारे साथ जुड़ रहा है वो एक टारगेट जरूर ले ले कि दिन में कम से कम 8 घंटे आज से लेकर दिसंबर तक पढ़ाई करनी है, तभी हमारा जो टारगेट है ना 135 प्लस का वो हम कंप्लीट कर पाएंगे दोस्तों। तो आज के क्लास और आज के इस टॉपिक के क्वेश्चन आपको कैसे लगे एक बार कमेंट करके जरूर बता दें। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।